So hey guys welcome back to my channel. So guys आज का video बहुत ज़्यादा Interesting और Important होने वाला है, make sure video end तक Dekhiyega. सो गाइज आज के इस video में बात करने वाले हैं नर्चर, लीडर और अचीवर, In दोनों में बेसिक क्या डिफरेंस होता है और आपको अपने हिसाब से किस Batch में एडमिशन लेना चाहिए, आज की इस video में पूरा डिटेल में बात करेंगे। वैसे तो guys nurture VS leader, leader VS achiever और Nurture VS achiever के ऊपर शायद मैंने video बना रखा है, ठीक है, लेकिन फिर भी आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आता है। कमेंट्स देखने के बाद ही मैंने ये डिसाइड किया कि इस पे एक video और सेपरेट video बना दिया जाए जिसमें मैं तीनों को कवर करूंगा। आज तक मैं ऐसा कोई भी video नहीं बताया हूं जिसमें कि मैंने तीनों का एक बार में कंपैरिजन किया है, जैसे कि नर्चर, लीडर और अचीवर। तो आज के इस video में हम पूरा तीनों नर्चर, लीडर और अचीवर, In दोनों में क्या डिफरेंस है सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। तो जो लोग Kota हैं, जो लोग Allen में पढ़ते हैं या Allen के किसी भी इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, उन्हें पता होगा कि नर्चर क्या होता है, लीडर क्या होता है, ड्रॉपर्स Batch क्या होता है, अचीवर क्या होता है, ये सब पता होता है। लेकिन जो फर्स्ट टाइम Kota आना चाहते हैं, जो फर्स्ट टाइम Kota आ रहे हैं, उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा डाउट होता है इस चीज़ को लेके कि यार नर्चर क्या होता है, लीडर क्या होता है, अचीवर क्या होता है, हमें किस Batch में एडमिशन लेना चाहिए। और बहुत सारे भाई लोग के पास ऐसा होता है कि सही चीज़ ना पता होने के कारण वो किसी गलत Batch में एडमिशन ले लेते हैं, जो कि आगे चल के वो बहुत पछताते हैं। तो आगे चल के आपको भी ऐसा कोई भी पछतावा ना हो, इसके लिए आज का ये video मैं बना रहा हूं। तो अगर आप भी एक फ्रेशर है, अगर आप भी Kota आना चाहते हैं, Allen में पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आज का ये video सिर्फ आपके लिए होने वाला है। तो चलिए आज के इस video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज सबसे पहले हम बात करते हैं Nurture Batch से। तो देखिए नर्चर जो Batch होता है वो इलेवेंथ क्लास के लिए होता है। अगर आप टेंथ क्लास पास होकर Kota आते हैं, जो भी Medical या Iit के बच्चे होते हैं, वो लगभग ज़्यादातर जो बच्चे होते हैं वो टेंथ पास होने के बाद ही Kota चले आते हैं। तो टेंथ पास होके जब Kota आते हैं तो इलेवन ट्वेल्थ आपका स्कूलिंग टाइप का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इलेवेंथ क्लास जो होता है वो नर्चर होता है, तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं। नर्चर पास होने के बाद जो क्लास ट्वेल्व होता है वो इंथ्यूज होता है, ठीक है। तो ये नर्चर और इंथ्यूज होता है जो कि क्लियर हो गया आपका। अगर आप क्लास टेंथ पास होकर आए हैं, क्लास इलेवेंथ सिर्फ आपको पढ़ना है, तो आपको नर्चर में एडमिशन लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं नर्चर तो कंप्लीट हो गया। अगर आपको क्लास ट्वेल्व पढ़ना है, अगर क्लास इलेवेंथ आप पास हो चुके हैं तो क्लास ट्वेल्व के लिए आपको इंथ्यूज में एडमिशन लेना चाहिए Allen में। इलेवन ट्वेल्व तो क्लियर हो गया। उसके बाद आता है अगर आप ट्वेल्थ पास हो गए, ठीक है, आपका बोर्ड वगैरह सब क्लियर हो गया, लेकिन अगर आपका Neet में सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि ट्वेल्थ अपीयरिंग में भी आप Neet का फॉर्म फिलअप कर सकते हो और एग्जाम दे सकते हो, Neet अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन अगर आपका ट्वेल्थ के साथ साथ अगर आपका Neet में सिलेक्शन नहीं हुआ तो आप बन जाते हो ड्रॉपर। तो अगर एज अ ड्रॉपर अगर आप Kota में आके Allen में पढ़ाई करना चाहते हो तो आपके पास दो ऑप्शन होता है स्टार्टिंग में। पहला होता है लीडर, दूसरा होता है अचीवर। लीडर वो बच्चे लेते हैं जिनका बेसिक क्लियर नहीं होता है, जिनको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाई करना होता है, वो बच्चे लीडर लेते हैं। ट्वेल्थ पास होने के बाद उसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया लीडर। अगर आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है, बेसिक क्लियर नहीं है, अगर आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ाई नहीं करा है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, आपको अपने कॉन्सेप्ट पे कॉन्फिडेंस नहीं है, तभी आप लीडर सब्जेक्ट लें, क्योंकि लीडर में आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाएगा। दूसरा जो ऑप्शन होता है वो होता है अचीवर। अचीवर वो बच्चे लेते हैं जिनका बेसिक ऑलमोस्ट क्लियर होता है, ये नहीं कि पूरा क्लियर है, पूरा क्लियर होता तो Neet में सिलेक्शन हो जाता, लेकिन जो बेसिक होता है, जो बेसिक लेवल का चीज़ होता है, अगर वो आपका क्लियर है तो अचीवर में जा सकते हो, क्योंकि अचीवर में ज़्यादा जो फोकस किया जाता है वो प्रैक्टिस पे, कॉन्सेप्ट का ऊपर सबके ये सब चीज़ पे फोकस किया जाता है। और लीडर में आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाएगा, क्योंकि जब तक आपका बेस मजबूत नहीं होगा, जब तक आपका बेसिक क्लियर नहीं होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, आपके अपने कॉन्सेप्ट पे कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, तब तक आगे कुछ नहीं हो सकता। तो लीडर और अचीवर में मेन डिफरेंस यही है, और ज़्यादातर जो कन्फ्यूजन होता है लोगों के दिमाग में वो लीडर और अचीवर को लेकर ही होता है। तो लीडर आप तभी ले जब आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है, अचीवर तब ले जब आपका बेसिक क्लियर है, उसके बाद आप अचीवर की तरफ जा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में यही डाउट क्लियर करना था, नर्चर, लीडर और अचीवर, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। और I hope कि मैंने बिल्कुल अच्छे से आपको आसान भाषा में समझा दिया होगा कि लीडर, अचीवर और नर्चर में क्या डिफरेंस होता है। अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट है, डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो और वहाँ से पर्सनली मेरे से बात करके जो भी डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट से जरूर कीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारे अपलोड्स की सारी नोटिफिकेशन आपका टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ।